UP के Hathras में 2 जुलाई को एक सत्संग के दौरान भगदड़ मचने से एक बड़ा हादसा हो गया, जिसमें 121 लोगों की जान चली गई। हादसे के बाद से पुलिस लगातार मामले की जांच कर रही है। मामले में पुलिस ने अब तक छह लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है। तो वहीं हादसे के मुख्य आरोपी को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जो घटना के बाद से ही फरार चल रहा था, जिस पर एक लाख का इनाम भी घोषित किया था। बता दें कि 2 जुलाई को Hathras में नारायण साकार हरि उर्फ Bhole Baba का एक कार्यक्रम था, जिसमें लाखों की संख्या में बाबा के भक्त पहुंचे थे। इस दौरान सत्संग खत्म होने के बाद अचानक भगदड़ मच गई, जिससे एक बड़ा हादसा हो गया। हादसे के बाद पुलिस तत्काल मामले की जांच में जुटी और कई लोगों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया, जिसमें बाबा के एक सेवादार Dev Prakash Madhukar का नाम भी शामिल है, जिसे पुलिस Hathras कांड का मुख्य आरोपी मान रही है, क्योंकि Dev Prakash Madhukar ने ही कार्यक्रम का आयोजन कराया था। वहीं पुलिस मामले में कार्रवाई करते हुए शुक्रवार को दिल्ली पहुंची थी, जहां नजफगढ़ उत्तम नगर के बीच के एक अस्पताल से पुलिस ने मुख्य आरोपी Dev Prakash Madhukar को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद आज Dev Prakash Madhukar की Hathras कोर्ट में पेशी भी है। वहीं हादसे के मुख्य आरोपी Dev Prakash Madhukar की गिरफ्तारी की पुष्टि करते हुए Bhole Baba उर्फ Suraj Pal के वकील एपी सिंह ने बताया कि Hathras मामले में एफआईआर में नामजद Dev Prakash Madhukar ने एसआईटी, एसटीएफ और पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया है। Dev Prakash Madhukar को मुख्य आयोजक बताया गया था। मेरा वादा था कि हम कोई अग्रिम जमानत नहीं लेंगे, कोई अर्जी नहीं देंगे, क्योंकि हमने क्या किया है, हमारा अपराध क्या है। आगे वकील एपी सिंह ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
Hathras प्रकरण में जो एफआईआर में नामजद किए थे Dev Prakash Madhukar, जिसे मुख्य आयोजक कहा गया था, आज हमने पुलिस को, एसआईटी को और एसटीएफ को यहाँ दिल्ली से उनके सामने, क्योंकि इलाज करा रहे थे, बुला के सरेंडर कर दिया है। ये मेरा वादा था कि हम कोई एंटीसिपेटरी बेल नहीं लगाएंगे, कोई एप्लीकेशन नहीं लगाएंगे और हम किसी कोर्ट में नहीं जाएंगे, क्योंकि हमने किया क्या, हमारा अपराध क्या है। वो इंजीनियर हैं, हार्ट पेशेंट थे, डॉक्टरों ने कहा ठीक अब थोड़ी सी स्थित है, हमने बिना किसी देर लगाए, लोग कहते अगले दिन, हमने आज वादा किया था, आज आप लोगों से कहा था कि हम Dev Prakash Madhukar को सरेंडर करेंगे, पुलिस के सामने ले जाएंगे, पूछताछ करें, इन्वेस्टिगेशन में भाग लें, जांच में भाग लें। हमने उनको सौंप दिया है एसआईटी को और Uttar Pradesh पुलिस को। अब वो पूरी जांच कर लें, स्टेटमेंट कर लें, बयान कर लें, रिकॉर्ड कर लें। अब ये उनकी अपनी इच्छा है। हाँ, उनका स्वास्थ्य ध्यान रखा जाए, हार्ट पेशेंट है, कोई चीज़ उनके साथ गलत ना हो।
तो सुना आपने, ये थे बाबा के वकील एपी सिंह, जिनका कहना है कि मधुकर ने खुद को सरेंडर किया है, तो वहीं दूसरी ओर पुलिस आरोपी को गिरफ्तार करने का दावा कर रही है। लेकिन इन सब के बीच हादसे को लेकर अभी भी कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर अब तक साकार हरि पर कोई एफआईआर क्यों दर्ज नहीं की गई? क्या हादसे के जिम्मेदार सिर्फ आयोजक करता हैं? क्या बाबा का इस हादसे में कोई दोष नहीं है? बाकी आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं, हमें जरूर बताएं। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।